नमस्ते, हरिओम। इस astrology की अपडेट को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, क्योंकि 502 साल के बाद बनने वाला एक ऐसा विचित्र राजयोग जो कि आठ प्लेनेट को एक लाइन में अलाइन करने वाला है और आप इस चीज को अपनी आंखों से आकाश में देख भी पाएंगे। इस योग का नाम है पाप कर्तरी योग। तो जानते हैं बारह राशियों के ऊपर इसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है और उससे आपके जीवन में क्या क्या पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। ये पूरा योग बारह दिन का बनने वाला है और ये की शुरुआत एग्जैक्टली चार जून दो हजार चौबीस से हो जाएगी और ये आने वाले बारह दिन तक रहने वाला है। तो ये अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो अपने फ्रेंड्स फैमिली को जरूर टैग कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमें फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, इससे आपका सपोर्ट हमें हमेशा मिलता रहता है। हरिओम, नमस्ते। चलिए शुरुआत करते हैं। बात कर लेते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों को ये बात बहुत ज्यादा क्लियर होना चाहिए, पता होना चाहिए, क्योंकि मेष राशि का स्वामी मंगल है। मंगल जब स्वयं की राशि के अंदर बैठता है तो योग बनता है रुचक महापुरुष राजयोग। इसके अंदर तीन चीजें होने वाली हैं। पहला, बिना किसी बात के कोर्ट कचहरी के आपके चक्कर लगने वाले, तो इससे बचने के लिए क्या उपाय करना है इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना है। दूसरा क्या करना है, दूसरा आपको क्या मिलेगा, अचानक से एक जगह से दूसरी जगह पर जाने का योग या एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर होने का योग बनता है और आपका इस समय पे खर्चा बढ़ता है। आप नए गैजेट्स पर इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। वृष राशि वालों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी आने वाली है, क्योंकि वृष राशि का स्वामी शुक्र है और ये जो अलाइन बनने वाला है, ये जो कॉम्बिनेशन बनने वाला है जो कि बारह दिन का बनने वाला है, तो ये बारह दिन अगर आप कहीं पर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो पैसा बहुत अच्छा मुनाफा आपके जीवन पे लेकर आएगा और अचानक से धन प्राप्ति का योग चल रहा है। अगर आपको ये लगता है कि आपने पैसा किसी को दे रखा है और मैं उससे क्या मंगवा लूं, तो ये सही समय अपना फोन उठाइए, उसका नंबर डायल कीजिए, उसको कॉल कीजिए कि भैया हमारा पैसा प्लीज हमें वापस कर दीजिए। इस समय पे आपका वो पैसा जल्दी आने का योग एक्टिवेट होता है। ये अच्छा राजयोग आपके लिए कहलाता है। कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट आपके जीवन पर नहीं पड़ेगा। क्या उपाय आपको फॉलो करना है वो आप वीडियो के एंड में जरूर सुन के जाइएगा। मिथुन राशि वालों को थोड़ा सा हर्डल रहने वाला अपने कैरियर को लेकर, नौकरी स्विच करने का या नौकरी छोड़कर दूसरी जगह पर जाने का योग इस व्यक्ति की कुंडली के अंदर एक्टिवेट हो जाएगा। मिथुन राशि का जो स्वामी होता है वो बुध होता है। बुध राशि का ये युति बनने वाली है, ये व्यक्ति के ब्रेन को कंफ्यूज कर देती है। अगर आपके मन में अभी ये विचार चल रहा है कि मुझे नौकरी बदलनी है, तो इस विचार को अपने मन में रखें, एग्जीक्यूट नहीं करना। अगर एग्जीक्यूट कर लेंगे तो नौकरी मिलने में कम से कम तीन महीने का डिलेनेस तो पक्का है। तो क्या उपाय करना है वो लास्ट में वीडियो के अंत में जरूर देख लीजिएगा। कर्क राशि वालों के लिए तो क्वेश्चन मार्क वाली ड्यूटी आ जाती है। वो प्रॉब्लम ये है कि आपकी कुंडली के अंदर आपका कर्म और आपका भाग्य अभी साथ नहीं देने वाला। ये चौदह दिन बारह दिन बचना है। बचना सिर्फ एक चीज में है, आपका व्यवहार बहुत अच्छा है, धर्मपत्नी पति के साथ अच्छा संबंध रहेगा, परिवार में खुशियां रहेगी। प्रॉब्लम सिर्फ दो चीजों में आने वाली है। पहली प्रॉब्लम, अगर आपने गलती से पैसा ट्रेड करने की कोशिश करी, शेयर मार्केट में पैसा लगाया, आपको बहुत ज्यादा नुकसान प्राप्त हो सकता है। दूसरी बात, इस समय पे आपको अपना पैसा किसी भी प्रकार से दूसरे की मदद करने के लिए भी नहीं देना है। इस बात को नोट डाउन कर लीजिएगा। इस समय पर आपको अपना पैसा दूसरे व्यक्ति को मदद करने के लिए भी नहीं देना है। सिंह राशि वालों के लिए तो बहुत अच्छी खुशखबरी भी लेकर आ रहा हूं और एक थोड़ी सी नेगेटिव बात है, इसको समझ लीजिएगा और सिंह राशि वाले दोस्तों को टैग कर लीजिएगा।
इन वीडियोस के माध्यम से आप अपने परिवार के लोगों को उनके स्वास्थ्य का, उनके कैरियर का, उनके हेल्थ का, उनके प्रोफेशन का भी ध्यान रख सकते हैं। अगर आपको ये बात पता चल रही है तो अपने परिवार के लोगों से ज़रूर शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब हम बात कर रहे हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि का स्वामी जो होता है वो होता है आपका सूर्य। सूर्य हमारे शरीर में आत्म तत्व का प्लेनेट है और सूर्य कुंडली में पिता का भी कारक माना जाता है। तो इस समय पे पिता के साथ बच्चे को ट्रैवल नहीं करना चाहिए। ये समय पे पिता या बच्चे के साथ हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज आ सकते हैं। फाइनेंशियल गेन का योग बनता है कि आपके पिता आपको अचानक से धन प्राप्ति का कोई माध्यम दे दें, या आप किसी चीज के लिए काफी समय से इच्छुक थे कि मुझे गाड़ी लेनी है, मुझे फ़ोन खरीदना है, मुझे प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना है, मुझे इंडिया से बाहर पढ़ने जाना है, तो आपके पिता आपके लिए फेवरेबल इस समय पे कोई अनाउंसमेंट कर सकते हैं, तो ये आपके लिए फेवरेबल रहने वाला है। कन्या राशि वालों के लिए वार्निंग सिग्नल है। उसका मतलब क्या है, क्योंकि इन पापी ग्रहों की अशुभ माला आपके जीवन पे एक्टिवेट हो जाएगी, जिसकी वजह से आपको झूठा मुकदमा भी फेस करना पड़ता है इस समय पर। और क्या हो सकता है कि गाड़ी का आपका चालान कट जाए, स्कूटी का आपका चालान कट जाए, और क्या हो सकता है कि घर के अंदर किसी बात की कोई प्रॉब्लम हो जाए, आरोप आप पे ऊपर आ जाए कि आपकी वजह से ये सिनेरियो घर के अंदर घटित हो गया। तो इस चीज के लिए आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है कि आपको किसी की भी बात के अंदर अपना ओपिनियन इस समय के लिए रोक लेना है। अगर आप कोई भी ओपिनियन देंगे आपका वो ओपिनियन माना जाएगा, वो सही भी होगा या गलत होगा, पर आप पर उस एक्टिविटी का पूरा का पूरा दोष ले लोगे। तो इसलिए जो आपको बहुत ले मैन लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको इस समय पे लोगों को सलाह देने से बचना चाहिए। खुद के पैसे में कोई प्रॉब्लम नहीं है, खुद इंजॉय करो, ट्रैवल करो, घूमो फिरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर इस समय पर अगर आप किसी की एडवाइस फैक्टर के अंदर घुसेंगे, किसी को एडवाइस देंगे कि नहीं तू ऐसा कर ले तेरे लिए ऐसा बेनिफिट हो जाएगा, तो आपको उस चीज का नुकसान पक्का मिलता है। तुला राशि वालों के लिए थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, और जिन लड़का या लड़की की शादी में प्रॉब्लम है तो आने वाले 20-25 दिन में शादी की प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो इस समय पे अगर आप लव मैरिज करने का प्लान करते हैं या लव मैरिज करने का सोच रहे हैं तो अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के रिलेशन के बीच में ये बात मत लेकर आए कि अभी जाकर के तू मेरे पिताजी से या मेरी माताजी से बात कर ले। आंसर विल बी नो। तो इस समय पे आपको लव मैरिज से रिलेटेड विचार नहीं लेना, आप आराम से रहिए, खुश रहिए, संपूर्णता के साथ रहिए, अपनी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को और अच्छा स्ट्रांग होने दीजिए, और इस समय को जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद आप शादी से रिलेटेड बातचीत अपने परिवार में कर सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए यहाँ पे दो चीजों की वार्निंग आती है, धन का लाभ आता है। वार्निंग ये, अगर वृश्चिक राशि किसी महिला की है तो संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है। संतान का विशेष ध्यान रखें। एक नेगेटिव शब्द भी इसमें बोला जाता है, मैं आपको स्क्रीन के ऊपर वो नहीं बोलने वाला, पर मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि संतान से रिलेटेड कष्ट आ सकता है और व्यक्ति की खुद की हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है। तो शाम के समय पे ओवर ईटिंग या शाम के समय पे बे टाइम खाना खाना बंद कर दीजिए, आपकी हेल्थ पर इशू बढ़ा देगा। अच्छी बात यह कि फाइनेंशियल गेन का समय, अच्छी बात यह कि नई अपॉर्चुनिटी का समय, अच्छी बात यह कि आप इस समय पे फॉरेन ट्रेवल करके आने वाले हैं। पाप कतरी योग धनु राशि के अंदर सुख साधन के भाव पे आ जाता है, जिसके वजह से आपके घर में बीमारी का योग या आपके परिवार में कोई बहुत ज्यादा करीबी बीमार पड़ सकता है। अब इस बात को कैसे पता करेंगे? जब भी कुंडली के अंदर पाप कतरी योग कुंडली के दूसरे भाव में बन जाए तो परिवार का कोई समस्या, परिवार से रिलेटेड समस्या पैदा करवा देता है, उसकी प्रॉब्लम आपको झेलनी पड़ती है क्योंकि आप पूरे घर के कर्ता धर्ता हैं। तो इस समय पे छोटा सा उपाय जरूर कर लीजिएगा, अभी बता देता हूँ। धनिया ले लीजिएगा, धनिया धनिया मंदिर में डोनेट कीजिएगा। सिंपल सा उपाय, अपने माथे से छू करके धनिया मंदिर में डोनेट कीजिएगा। बहुत अच्छा और सिंपल उपाय करके जरूर देखेंगे, लाभ मिलता है, उसका नेगेटिव इंपैक्ट आपके जीवन पर नहीं आता है। मकर राशि वालों के लिए जिसका स्वामी शनि ही होता है तो क्या कर देगा, आपका काम स्लो डाउन कर देगा। तो ये माना जा सकता है कि 4 जून से लेकर के आने वाले 15 जून के बीच में आपको आपके काम में, आपके वर्किंग स्टाइल के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम लगे, आपके एफर्ट्स बढ़ा देगा, पर उसका रिजल्ट उतना अच्छा आपको फेवरेबल नहीं देने वाला। कुंभ राशि वालों को लव रिलेशन प्रॉब्लम में ज्यादा प्रॉब्लम आती है, सामने वाले पार्टनर की वजह से धोखा मिल सकता है, दिया हुआ पैसा डूब सकता है। इस समय पे शेयर मार्केट में पैसा बिल्कुल नहीं लगाना, चाहे कोई भी सरकार आए, पर ये 14-15 दिन आपको शेयर मार्केट में ट्रेड नहीं करना है। मीन राशि वालों के लिए खुशखबरी आती है कि नए धन के योग बनते हैं। आप अपने परिवार के साथ कहीं ट्रैवल करने का प्लान कर सकते हैं, किसी धर्म स्थान पे जाएंगे तो बहुत ज्यादा आपको फायदा मिलता है। एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है, अगर आपकी संतान है, संतान से रिलेटेड हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज आने का योग बढ़ जाता है। चलिए हम हमने बात करी 12 राशियों के बारे में, अब हम बात करते हैं वो तीन विशेष उपाय जो आपको कर लेने चाहिए। पहला, अगर आपके परिवार में स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो एक चांदी की डिब्बी ले लीजिएगा। चांदी की डिब्बी में चांदी का चकोर टुकड़ा डालकर, चांदी की डिब्बी का साइज क्या होगा, आपके हाथ के हथेली जितनी चांदी की डिब्बी आपको लेनी है, उसके अंदर चांदी का चकोर टुकड़ा आपको डाल देना है और उसके अंदर गंगा जल या सादा पानी भर के घर के मंदिर या नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में रख देना है। ये छोटा सा उपाय अगर आप करेंगे तो घर में आपके स्वास्थ्य की प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो पैसा लोगों को दिया हुआ है, पैसे से रिलेटेड जो प्रॉब्लम चल रही है, उसका विशेष उपाय बताता हूं। गजेंद्र स्तोत्र का पाठ करें। मैं रिपीट करता हूं, गजेंद्र स्तोत्र का पाठ करें। तीसरा, आपके जीवन में नई अपॉर्चुनिटीज आए, नया पैसा आए, नई ग्रोथ आपके जीवन में आए, अपने हाथ के अंदर ग्रीन अपॉर्चुनिटी ब्रेसलेट जरूर पहने। आपको ये जो उपाय मैंने बताए हैं ये बहुत अच्छे हैं, बहुत ईजी टू डू है। बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको वीडियो कैसी लगी, और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमें फॉलो, शेयर और सब्सक्राइब, तीनों चीज़ों में से जो जो चीज़ें करना चाहें तीनों कर लीजिएगा। हरिओम, नमस्ते।